हेलो फ्रेंस मैं अनिल आज आपको आरेचल 6 में रूट का पासवोड कैसे ब्रेक करते हैं ये बताऊंगा इसके लिए आप को क्या करना है जैसे मैं यहाँ पे सिस्टम लॉग आफ कर रहा हूँ कि लागाउट करने के बाद फॉर एक्जांपल मुझे पासवोड इसका नहीं पता है रूट एंटर किया पासवोड क्या है मुझे एक्जैक्ली पता नहीं है अब मुझे इसको ब्रेक करना है तो इसके लिए मैं सिस्टम रिस्टार्ट करूँगा सिस्टम को रिस्टार्ट करना है जैसे सिस्टम रिस्टार्ट होता है रिस्टार्ट होते ही समय आपको स्केप या एरो की प्रेस करना है यहां यहां आप देख सकते हैं यह रिड हैट इंटरप्राइज लाइनेक्स ग्रब मीनु पर आना है इस ग्रब मीनु पर जैसे आप यहां पर आप देख सकते हैं, यह नीचे दिया हुआ, E for editing, E to edit the commands, E press करेंगे, grub को edit करेंगे, यहां पर करनल second line पर आएंगे, फिर E press करेंगे, edit करेंगे, यह second line पर आएंगे, then यहां पर आपको single लिखना है, enter press करेंगे, B press करेंगे, Yes, यह आपका root prompt पर आगया है, यहां पर आपको pass wd space root enter press करना है, then root का नया password आप enter कर सकते हैं, यहां पर enter, password change हो चुका है, system आप reboot करेंगे, यहां पर आप Zuर आप रवेरे, यहां पर आपको आपक करैंगे, पने यहां ग्रॉकारा है, यहां बुछ आप सब्सक्राम करेंगे, यहां बुछ करेंगे बुछाधा एंगे बूसर से, जो मैंने नया पासवर्ड एंटर किया है वर उससे log in करते हैं root enter जो मैंने उससे में डाला था एंटर किया log in कर गया लोसकश वीडियो में आपने देखा कि कैसे Road का password break करते हैं ये सीखा thank you for visiting my blog keep watching for new tutorials